हलो फिरेंड देगल्फ टेकनिकल में आपका सौगत है और हमेशा की तरह एक नई वीडियो में आप सबका सौगत करता हूँ आज का जो टॉपिक है वो किरन रिलेटेड में है जब भी रीगर हो या उपरेटर हो वो इन चीजों को सबसे ज़्यादा धियान देना चाहिए एक वीडियो भी मैं बताऊंगा वो किस तरीके से वो एकसिडेंट हो गया कोई भी जब एकसिडेंट होता है इंसिडेंट होता है उसको हमको देखना चाहिए क्योंकि अपने लाइफ में हमें एक लर्निंग मिलता है एक हमें सीख मिलता है एक हमें डर मिलता है तो जब वो हम को मिलेगा तो हम उन चीजों को गलती करने से दोबारा जो गलती हम करेंगे उससे हम रुकेंगे उससे हमें काफी knowledge मिलेगा तो इस वीडियो को आप शुरू से आखिर तक जरूर देखना और इस वीडियो में आप बने रहना क्यूंकि आपको काफी knowledge मिलने वाला है कि कुछ जो नौलेज होता है वो आपको सबसे ज़्यादा जरूरत है फूर एक्जामपल जैसा आप यह वीडियो में आप देखेंगे कि एक केबिन को कंटीनर को एक शिप में लोट कर रहा है जैसी वह मेट्रियल को शिप में जब लोट करने लगा तो वह बूम यह वीडियो को बनाने के लिए इसलिए सोचा कि सेम इंसेडेंट मेरे साथ भी हुआ है सेम किरेन सेम मेट्रियल तो नहीं था लेकि मेट्रियल कुछ अलग था वहाँ पे 4 टन का मेट्रियल था और जो यह किरेन था सेम किरेन 50 टन का सेम किरेन टायर मॉंटेट किरेन इसको क वूमें कुल एफिक्ट था। बूमें कुछ प्राब्लम था जwhat जैसे हम डून मारते ही तो बूम में काफ़ी जटका आने के कारण वह करन पल्टी हो गया सैकन उसमें जो सबसे बड़ी बात थी पल्टी होने का वो जादा boom down मार दिया गया तो इस कारण से किरन पल्टी हो गया suppose for example यह आपका हाथ है यह हम इस range में उठाएगे तो हमें बहुत ताकत है उठाने में जैसी जैसे हम इसको boom down करते रहेंगे तो यह यह जो weight है इदर कम होगा पूरा weight इस तरफ आ जाएगा तो सेम इसी तरीके से boom का यह structure यह काम करता है तो सेम इस तरीके से यह पल्टी होने का काफी जादा chance होता है तो इन सब चीजों पर आपको धियान देना है कभी भी आप कोई भी boom down मार रहे तो इसके range से बाहर नहीं जाना है सपोज आप इसको कैसे पता करेंगे कि मुझे इस boom का range से मैं कोई बाहर नहीं जाना है तो आपके पास होता है load chart और diagram diagram और load chart का जरूर इस्तिमाल करें operator हो rigor हो कोई भी हो इन सब चीजों पर आपको सबसे ज्यादा धियान देना चाहिए और सबसे ज्यादा धियान उसको देना है जो operator है जो operating कर रहा है कि मुझे केविन में जो आपको load chart दिया गया है उसकी according हमको उटाना है अगर सपोज आपको बीस मीटर पर पंदरा टन कापसिटी है तो बीस मीटर पर अंदर ही आपको काम करना है जैसे बीस मीटर दिया है तो 15 मीटर 16 मीटर 17 मीटर 18 मीटर 20 21 22 23 में नहीं जाना है मुझे आप इन सब चीजों पर आपको काफी दियान देना है जैसे आपके पास कोई हैवी मिट्रियल है हैवी मिट्रियल है उसके बाद आप क्या करेंगे आप सबसे पहले लोड़ चार्ड देखेंगे उसका रेडियेस उसका इतना डिस्टेंस मेंटें हो रहा है कि नहीं अब को इसके परेंगे और कि अपना करता है, यह को कोई लोग आउफिस बना लेते हैं, इसके अंदर मेट्रियल भी होता है, ऩाफिस घाली है, तोब वह समुंदर के शिप परлонोडिण कर रहा है मेट्रियल को, तो वो किस तरीके से पल्टी हो गया, यह काफी popular वीडियो है, आपने शाहिद कभी देखा होगा, इंटरनेट के ओपर यह वाला सेम वीडियो, तो यह मैं अपने वीडियो पर इसलिए डाला हूँ कि ताकि आपको knowledge मिले, यह incident कैसे हुआ, accident कैसे हुआ, उसकी थोड़ी कारी जब हमको मिलेगा, तो हम लोग इस तरीके से गलती करने से रुकेंगे, तो पिलीज, आप कभी भी किरेन पर काम कर रहे हैं, आपरेटर और रिगर से, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, कि कभी भी आप भूम का जो रिडियोस है, उसको मेंटेन करें, कभी भी लोड चाट का इस्तिमाल करें, आप ये माइंड को बिलकुल भी हटा दे कि इतना छोटा एक मैटरियल है, और इतना बड़ा किरेन है, अरे उठा लेगा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा, पिलीज, आप जो उसका स्टेंडर्ट है, उसको फोलो करें, स्टेंडर्ट क्या है, काफी लोग कमेंट करेंगे सर, हमें स्टेंडर्ट भी बता दो, स्टेंडर्ट वो ही है, जो आप लोट चार्ट फोलो करेंगे, जो आप डाइगिरम फोलो करेंगे, जैसा लोट चार्ट और डाइगिरम मैं स्क्रीन पर दे दूँगा, जैसा ये देख रहे है, ये लोट चार्ट और ड बना कर दे दूँगा तो आई होप यह वीडियो में आपने बहुत कुछ लर्निंग किया बहुत कुछ नौलेज लिया तो फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में और नेस्ट टॉपिक पर जब तक आप अपना शुरक्सर जरूर रखे जैहिन